खृपया हम्रुपात्रो सब्सक्राइब गरी नोटिफिकेशन को लागी बेल आइकन थीशनु हला लंकृत कुंडला प्रभिलसन मुक्तावली सोविता सर्भज्यान निदान पुस्तक धरा रुद्रक्ष माला करा वाग्देवी बदनाम बुजे बसतुमे त्रैलोक्य माताचिरं मुकम करोति वाचालं पंगुम लंगयते गिरिम यतक्रिपातम हम पंदे परमानंद माधवं नमो भगवते तस्मै व्यासाया मितते जसे यस्या प्रसाद द्वक्ष्यामी नाराहिन कतामिमाम नाराहिडम नमस्कृत्या नराम चैबन रुत्तमम देविम सरसुतिम व्यासं ततो जय मुदे राए अथा सप्त दसो ध्यायाहा कुमारजी आग्यागरनुँँचा हे अगस्ते मुनी तेसपची महादेव राज हमसहरु का साथ भएरा मैन सरो बर्मा अनेक हमसका साथ जला केडा गरी रहनु भएको थियो तेई अवसर मा विश्युन लाई ठुलो बेगले आये को देखी राज हमसरुप महादेव भन्नोंचा हे विश्यु यस्तो बेगले मा कहा किये काम परे रायो तिमिलाई के कस्टा आई लागे भन यतिव महादेव को बचन्शनी विश्णु गरूड बाडवरले दन्डवत प्रणाम गरर भन्नु भयो हे इस्षर हजुर यता आय पची हजुर को रूप धारण गरे जालन धर पारवतिलाई छलना कईलास पुगे छरा पारवतिले मलाई छलना जालनधर आय चवन्ने थापाई तियाहां नवा सेरक कसेहीले नदेखने इस्थानम लुकी मलाई डाकनु भयो अनि म गईरा सारा विस्तार बुजी यहां आये कहूं अब म गईरा तेसकी इस्त्री ब्रिंदा को पति ब्रता धर्मा नास पारेर आउँचु यती विश्णु को बचन सुनी महादेब राज हमसको रूप छाड़ी आपनु रूप धारन गरी क्रोधले राता राता आखा पारी आग्यां गर्नु भयो हे विश्णु तेसो हो भने मो अब कैलास जान्चु तिमी ब्रिंदा कहां गईरा तेसको पति ब्रता धर्मा नास पारेर आउँचु तेस पापिष्ट जालंधर लाई मन्नमारी छोड़ने चैना वन्दय पाखुरा निमोठी क्रोधा युक्त भायरा विश्णु लाई पठाये आफु कैलास परवत्मा पारवती लुकी रयको इस्थानमा पुग्णु भयो अनि महादेव आउनु भयको देखे रा पाउधोई दंडबद गरेरा ये स्वामी भनी जालंधर आएको सारा बृतांत बरणन गरिन अनि महादेव आग्या गर्न हुँचा ये प्रिये मत्यो पापिष्ट जालंधर लाई नमारी छार दिना विश्णु ब्रिंदा को सत्य आएको देखे रा प्रिंदाले स्वामी आए भनी पाउधोई भित्र लागे रा बसालिन अनि सो दिन ये स्वामी पार्वति लाई छलन जानु भयको कि गरेरा आउनु भयो पार्वति मभंदा कत्तिकी सुन्दरी रही चन भन्नु हाउस त्यती सुनी जालंधर रुप इस्वामी होईनन विष्णु मलाई छलना मेरा स्वामी को रुप धारणगर्र आयकार आए चन भन्ने जानी अब मैले के युक्ति गर्णु पर्यो भनी हाउभाउ कटाक छले विष्णु लाई बसमा पारेर भन्ने हे स्वामी मो केही कुरा भन्दचु हजुर मननु हुन चकी मननु हुन्न यती सुनेरा विष्णु ले जे भने पनी मान्चु भन्ने चन मेरो बाचा भयो यती बाचा गरी शेक भीछी उन्ने भनिन विष्णु श्कुरा केई होईना केवल मनना आय सम्मा यही बसीराउनु होला भनेरा विष्णु लाई कोठामा थुनी आफु और कई घर मा गईरा वशीराईनु अईले आवलिन भरे आवलिन भन्दे प्रतिच्यामा चार दिन बित्यो तैपनी ब्रिंदा फरकिनन अनी विष्णु चिन्ता गरने लागे अब अम यसे गरी बसीराउं भने कती दिन सम्मा बसने जाउं भने बाचा गरी एको छा उता मह महादेबले के भन्नु हला भनेर चिन्ता अलग गई छा कसरी यहां बाटा उमकने इत्यादी तरक गरे पनी केही गर्न सामर्थ थिये न उता महादेबले विष्णु गय को यतिका दिन भई शको तैपनी किन फरकिन बनी ध्यान द्रिष्टिले बिचार गरी पार्वतिशित भन्नुभयो ये गिरी जे ब्रिंदा लाई छालन गय का विष्णु लाई उसाईले छाली कोठामा थुनी राहे किचा यति भनी माया द्वारा येवटा अत्यनत सुन्दर सुर बर्ष को भिख्चुक उत्पन्न गरी उसलाई भन्नुभय हे विच्चुक तिमी अंता पुर जालन धर का घर गयरा विच्चान देही भनी ब्रिंदा ले थुनी राहे का विष्णु लाई मागेर ल्याउ यति सिवजी को आग्या सुनी हुन्चा भनी सरासर जालन धर का घर पुगी विच्चान देही भनी अनि ब्रिंदा ले ज्यालबाट एरिंड अत्यनत रामर जोगी देखी यस्त तो राम्रर अलू किक योगी माईले आज देखी कि थी न मेरो घार मा मागना पन कईले आयका थी अन यस्तो नभीने योगी लाई विच्ठा देनी परदा चा इत्या दित्रक गरिंड़ा विच्फ्षा लिये रहा गईन हे योगी राज के मागना को दिने भय मागचु नदिने भय ब्यार्था के मागनू यती सुनी ब्रिंदाले बनिन मुईले दिने हुने बस्तु जे मागे पनी दिने शुभनी बाचा प्रतिग्या गरे पचे योगिले बने अरुकेई चाइन न केबलती मिले कोठामा थुनी राखे का लाई मागदाचु तेई येवटा कुरादेव योगी को बचन सुनेय बिन्दा मनमने विचार गर्न लागेन अभक्ये गरू यस योगीले छल गरेरा बाचा बन्दन गराई हाले नदिये बाचा हारीं चा जे भाय पनि बाचा हारनो अनुचुतनी हो यस तो तरकेगरेरा कोठामा थुनी राखे का जालन धर रूप विच्णु लाई बाईरे लियाई योगी को जिम्मा लगाई दिन यसेरी विच्णु लाई साथ मा लियेरा योगी बाईरे निस्की अंतरधान भाई कैलास्पुगेरा सि जिन्तन गर्दै गरुड मा चड़ेरा कैलास पुगदा भय विश्णु कैलास ज्यादा गरुड उडेको चरको सब्दले जालन धर मुर्चा बाट जागेरा केको सब्द हो भनी बिचार कर्दा विश्णु ले कैलास को चर्चा गरी रहादार आये छन अतहा पार्वति भय को भिश्णु तिरह हेरेरा महा देवले आग्यागर नुब़ाया हे भिश्णु तिमी ब्रिंदा को सथ्त्य डगाऊनं गय का यतीका दिन सम्म तісहाँ की गरिदायो आपनो काम अर्थात उसको सत्ते डगाऊना सके हो की सके नौ। आपनो काम अर्थात उसको सत्ते डगाऊना सके हो की सके नौ। आपनो काम अर्थात उसको सत्ते डगाऊना सके हो की सके नौ। आपनो काम अर्थात उसको सत्ते डगाऊना सके नौ। आपनो काम अर्थात उसको सत्ते डगाऊना सके हो की सके नौ। आपनो काम अर्थात उसको सत्ते डगाऊना सके नौ। आपनो काम अर्थात उसको सत्ते डगाऊना सके नौ। देवता हरु शित लड़ाई गर्न कैलास तर्फ गयो नारज जिले कैलास पुगी जालंदर शित भयको सारा कुरा सिवजी लाई बिन्ती चड़ाए तेस्पची महादेवले ब्रह्मा विश्नु इंद्रा यम आधिशाकल देवता हरु लाई युद्ध गर्न जाओ बनी आग् का भेट भयर भयंकर संग्राम आरंबा भयो देवता हरु ले बेस्चरी चीचाई अनेक का अनेक सस्त्र अस्त्र प्रहार गरे तर तिनको प्रहार ले जारंधर लाई केई पनी हानी रन नक्षानी हुने सके ना आफुले प्रहार गरे का सस्त्र अस्त्र को केई हानी गर्न न सकेको दिखेरा देवता हरु मनमा दिक्कमानी आफन सस्त्रास्त्र जीकी चुपचा अभए तब बैकुंटनात विश्नु रिशाई पंच जन्य संख बजाई कोमो दकी गदा प्राहार गरे तेस गदाले जालन धर लाई छुदई छोयन अनि देवराज इंद्रा रिशाई अब यस्तो चालले केई हुन सकते न वनि महादेव कहा गयरा हे जगदिस्वर हमिले जालन धर लाई मार न शके न तपाई बिना तेस लाई मार न अरुको शक्ती पनी छाई न अवत तपाई ने संग्राम मा जानो पर्यो येती विश्नु का बचन सुनी महादेव आगे गर ये विश्नु जालन धर की इस्तरी ब्रिंदा को पति ब्रत धर्मा ले गरदा जालन धर लाई क कसे ले पनी मार न शक्दैना अता तिमी आपनो माया ले छोपी जालन धर को रुप धारण गरी अंता पूर्मा गयरा ब्रिंदा को पति ब्रत धर्मा नस्ट गराऊ मो गयरा त थोपी अंता पूर्मा जालंधर को घर अपुगे बेशाधारी जालंधर आये को देखी ब्रिंदाले हाथ पाऊ धोए रा कोठामा लागे रा आसनमा बसाले रा सोदिन हे स्वामी महादेव सिता युद्धा गरना जानू भाय को के गर राउनू भायो तेती सुने रा अनि राध परेवची ब्रिंदा संग अनेक तराका बारतालाप गरे रा तेसको प्रति ब्रता धार्मा नश्ट पारी दिये रात बितेपेची जालंधर को रूप धारण गरी आपनो स्वरुप चार बाहु मा संख चकरागदा पदम धारण गरी दिभ्यदर्शन दिये त्य देखेर ब्रिंदा रिसाई हे पापिष्ट बिष्णू तिमिले पपट गरे रा मेरो पति ब्रता धार्मा नश्ट गरी दियेऊ वनिन अनि विष्णू आग्यागर्न हुंचा हे ब्रिंदा जालंधर लाई सिवजी ले हिजे मारी शके अब तिमिले म बैकुन ठको अधिपत भयको नाराण जस्तोलाई स्वामी पाय पची तिमिलाई के को चिंता तिमि पत्याउं दिनो भने एक छिनमा समचार पावली भनी नाना तरह सिता ब्रिंदा लाई बुजाउंदा भये इती श्री इसकंद पुराणे केदार खंडे माग मात्मे कुमार अगस्त संबादे श् नाली नदल निवेक्षण क्रिष्ण काले वर्शतु परजन्य प्रतिवी सस्य सालिनी देशोयम ख्षोबरैतो ब्रामना संतु निर्भया अपुत्रा पुत्रिना संतु पुत्रिना संतु पुत्रिना निर्दना सदना संतु जीवन्तु सरदाम सदाम तत्रैभ गंगा गोदावरी सिंदु सरस्वती चा तिर्थानि स्तर्वाणि बसंति तत्र यत्रा चुत्यो दारकत प्रसंग या कुंदेंदुत सारहारदवला या सुब्रवस्त्र अवृता या वीना बरदंड मंडित करा या स्वेत पदमासन या ब्रह्मा चुत संकर प्रविति विर देवैस दावन्दिता सामां पातु सरस्वती भगवती नीशे सजाध्या पहा काये नवाचा मनसेंदी एरवा बुद्ध्यात्मनावा प्रकृतिश्व भावाद करोमी अध्यत्सकालंपरस्मे नारायना इति समर पयामी भीगनारता गनेशी भगवानको जै साम्बसलाशी भगवानक श्री स्वस्थानी माता को जै संपुन भगत हरुको जै कर दो